बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome है आपका Gull Food Secret में। कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब भले चंगे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं crispy baby corn fingers. ये बहुत टेस्टी बनती हैं, बनानी भी बहुत आसान है। आप इनको शाम की चाय के साथ सर्व कर सकते हैं, ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो crispy baby corn finger बनाना स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें। तो आज की recipe की जानिब बढ़ते हैं। Crispy baby corn finger बनाने के लिए मैं सबसे पहले बाउल में ले लूँगी आधा कप मैदा। मैदे को अच्छे से छान के लें ताकि गुठलियाँ ना बने बैटर में। तो यहाँ पे मैंने बाउल में मैदा ऐड कर दिया है। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी 2 खाने के चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप मत ऐड करें, अकेले मैदे का भी बैटर बनाया जा सकता है, लेकिन कॉर्नफ्लोर के साथ इसमें अच्छी क्रिस्पीनेस आती है, इसलिए हमने इसके अंदर ऐड किया है। अब मैं इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक बैटर तैयार कर लूँगी। तो सबसे पहले मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। जब भी आप बैटर बनाना स्टार्ट करें तो स्टार्ट में थोड़ा पानी ऐड करके गुठलियाँ ख़त्म कर लिया करें, क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा पानी एक साथ में ऐड कर देंगे तो एक तो इसकी गुठलियाँ ख़त्म करने में हमें बहुत ज़्यादा देर लग जाती है, दूसरा ये कि बैटर भी हमारा पतला हो सकता है। तो इस वजह से पानी जो है वो आप थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करें। यहाँ पे सबसे पहले मैं थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसकी सारी गुठलियाँ जो है वो ख़त्म कर लेती हूँ और उसके बाद हम इसकी बैटर की कंसिस्टेंसी जो है वो सही करेंगे। तो यहाँ पे सारी गुठलियाँ जो हैं बैटर की वो ख़त्म हो चुकी हैं और इसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया है। एक कटोरी मैंने पानी लिया था और यहाँ पे बैटर हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। इसके अंदर थोड़ा सा अभी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है मुझे, तो थोड़ा सा पानी मैं इसके अंदर और ऐड करूँगी। बिल्कुल 1 चाय के चम्मच के बराबर मैंने इसमें पानी और ऐड किया है। और यहाँ पे ये बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल हमारी रेडी हो चुकी है। इतनी कंसिस्टेंसी हमने चाहिए कि अगर हम corn को इसके अंदर डिप करें तो उसकी एक कोटिंग जो है वो corn के ऊपर होनी चाहिए। इतना बैटर घोलने में एक कटोरी में से 2 खाने के चम्मच पानी जो है वो बच गया है। तो अब इसके अंदर मसाले चले जाएंगे। मसालों में इसमें चला जाएगा आधी चाय की चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी चाय की चम्मच इसके अंदर चला जाएगा काली मिर्च का पाउडर और आधी चाय की चम्मच ही मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी नमक का। नमक को आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको काली मिर्च नहीं ऐड करनी है, काली मिर्च का पाउडर, तो आप इसके अंदर सिर्फ लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, 1 चाय का चम्मच। तो अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। अगर आप इनके अंदर और ज़्यादा करारापन और चटपटापन लाना चाहते हैं तो आप इसके अंदर चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें यही मसाले ऐड किए हैं और इनसे ही ये बहुत अच्छी बनेगी फिंगर्स। तो अब मैं मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ बैटर के अंदर, ताकि सारा मसाला और बैटर जो है वो यकजान हो जाए।
मसाला बैटर के अंदर अच्छे से मिक्स हो गया है, दोनों चीज़ें यकजान हो गई हैं और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इतनी होनी चाहिए कंसिस्टेंसी। इसको साइड पे करते हैं और अब हम corn तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने baby corn ली है। baby corn को हम दो दो हिस्सों में काट लेते हैं। कुछ corn जो हैं वो बहुत ज़्यादा छोटी साइज़ की हैं, बहुत ही छोटी हैं वो, और उनको हम ऐसे ही फ्राई करेंगे कोट करके। और जो थोड़ी सी बड़ी हैं, मीडियम साइज़ की हैं, उनको मैं दरमियान में दो हिस्सों में काट रही हूँ। इसी दौरान फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन के साथ, ताकि मेरी आने वाली हर न्यू रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंचे। ये आप लोगों की तरफ से हमारे लिए प्यार होता है, हमारी हौसला अफजाई होती है कि हम काम अच्छा कर रहे हैं। और अगर आपको लगता है कि मैंने आपको कुछ भी अच्छा सिखाया है तो आप मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन भी क्लिक कर सकते हैं। corn मैंने यहाँ पे सारी काट ली हैं, अब हम इनकी कोटिंग कर लेते हैं। baby corn की कोटिंग के लिए मैंने यहाँ पे मैदे और कॉर्नफ्लोर का बैटर लिया है, साथ ही मैंने यहाँ पे ब्रेड क्रम्ब लिए हैं। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्ब नहीं है तो आप मत यूज़ करें, ये ऑप्शनल है। आप अकेले मैदे और कॉर्नफ्लोर के बैटर के अंदर भी डिप करके इसको फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक यहाँ पे baby corn ली है कटी हुई, उसको हम सबसे पहले मैदे और कॉर्नफ्लोर के बैटर में डिप करेंगे। उसके बाद मैं इसको ब्रेड क्रम्स के साथ कोट कर लूँगी अच्छे से। तो ब्रेड क्रम्ब के साथ इनका टेस्ट जो है वो बढ़ जाता है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप मत ऐड करें, कोई ज़रूरी नहीं है। तो बस इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए हम यहाँ पे ब्रेड क्रम्ब यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्ब के साथ इसको अच्छे से कोट कर लिया है। हाथ की मदद से इसको थोड़ा सा प्रेस कर लें ताकि क्रम्स जो हैं वो इसके साथ अच्छे से लग जाएं। और इसकी एजेस को भी आप हाथों के साथ ही सेट कर दें। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको कितने एहतियात के साथ कोट कर रही हूँ ताकि ब्रेड क्रम्स जो है वो अच्छे से इसके ऊपर लग जाएं। यहाँ पे मैंने एक baby corn जो है वो रेडी कर ली है, देख सकते हैं आप। इस तरह आप सेट कर दें इसको ताकि क्रम्स जो हैं वो इसके ऊपर अच्छे से लग जाएं। और इसको मैं अब अलग प्लेट में रख देती हूँ। और बाकी corn जो हैं उनको भी मैं ऐसे ही तैयार करके, हम एक साथ ही तैयार करके रख लेते हैं सारी corn जो हैं। उसके बाद फिर हम एक साथ ही इनको फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मुझे instagram पर फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे instagram पर फॉलो कर सकते हैं। instagram का लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां से मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सारे corn जो हैं वो इसी तरह कोट कर करके रख रही हूँ प्लेट के अंदर। तो यहाँ पे मैंने सारे corn जो हैं वो अच्छे से कोट करके रख ली हैं। अब हम इनको फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल जो है वो कढ़ाई में गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल को मैंने यहाँ पे मीडियम हॉट कर लिया है और उसके बाद मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया है। हम इनको मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो मैंने corn जो है वो इसके अंदर ऐड की है, तो आपको बबल्स से अंदाज़ा हो गया होगा कि ऑयल कितना गर्म है। ठंडे ऑयल में corn को बिल्कुल भी मत ऐड करें, वरना इनकी कोटिंग जो है वो उतर जाएगी। बस आपने ये ख्याल रखना है। तो यहाँ पे एक बार में जितनी corn इसके अंदर आएंगी हम उतनी ऐड करेंगे और इन्हें फ्राई होने देंगे। तो यहाँ पे मैं इसको एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी होने देती हूँ, गोल्डन ब्राउन होने देती हूँ, फिर इनकी साइड चेंज करेंगे।
baby corn की एक साइड अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो गई है। अब हम इसकी साइड जो है वो चेंज कर देते हैं। तो ये बहुत इजीली इनकी साइड जो है वो चेंज हो जाती है। तो अब हम इसको दूसरी साइड से भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देते हैं, एक प्यारा सा कलर आने देते हैं। baby corn यहाँ पे अच्छे से फ्राई हो गई है, चारों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो गई हैं। बहुत ही प्यारा सा सुनहरा सा कलर इनको आ गया है। हम इनको निकाल लेते हैं और इनको फ्राई होने में तकरीबन 7 से 8 मिनट लगे हैं मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे मैं इनको छन्नी की मदद से निकाल लेती हूँ बाहर और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। और इनको अब हम टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो ऑब्जर्व हो जाए टिश्यू पेपर के अंदर। और उसके बाद मैं आपको इनकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ, बाकी भी सारे फ्राई कर लेती हूँ। तो तैयार है मज़ेदार सी baby corn fingers. ये बहुत क्रिस्पी, बहुत टेस्टी बनी है और बहुत ही प्यारी लुक आई है इनको। तो यहाँ पे मैं एक corn जो है वो आपको खाकर चेक करके बताती हूँ कि कैसी बनी है। आप इनको अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, धनिया पुदीने की चटनी या कोई भी केचप आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे तैयार है मज़ेदार सी corn. आप इनको गरम गरम चाय के साथ सर्व करें शाम के टाइम में, ये बहुत टेस्टी लगती है। I hope आप लोगों को आज की recipe पसंद आई होगी। recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन के साथ, ताकि आने वाली हर न्यू recipe सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसके अलावा आप मुझे instagram पर फॉलो कर सकते हैं, instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। नेक्स्ट recipe तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी। मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। खुदा निगहबान, अल्लाह हाफिज़।